तो सिद्धार्थ मल्होत्रा की अपकमिंग मूवी योद्धा टीजर और ट्रेलर के जरिए ऑडियंस का ध्यान अपनी तरफ खींच चुकी है, जिससे इस मूवी के one of the producers Karan Johar खुश हैं। पर हमें तो हैरानी है कि from the makers of Shershaah बोलते हुए योद्धा की टीम में शेरशाह का कोई बंदा नहीं है। ऊपर से योद्धा के डायरेक्टर सागर और पुष्कर ओझा का डायरेक्टोरियल डेब्यू है। ऐसे में करण ने इन नए और नॉन एक्सपीरियंस्ड बंदों पर यकीन दिखाया, ये किसी झटके से कम नहीं है, क्योंकि करण पहले बंदे को अच्छे से स्कैन करते हैं, उसकी प्रोफाइल और नाम देखते हैं, फिर सोचते हैं कि उसे काम देना है या नहीं। फिर भी अब सागर ने योद्धा का स्क्रीन प्ले, डायलॉग, स्टोरी सब कुछ लिखा है और को डायरेक्टर भी हैं। उनकी फिल्मोग्राफी में उन्होंने इससे पहले पठान में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया और उरी में स्क्रिप्टिंग डिपार्टमेंट में, और ये दोनों भी ब्लॉकबस्टर, पेट्रियाटिक फ्लेवर और एक्शन फिल्में भी रही। तो इस हिसाब से उनका एक्सपीरियंस मैच कर चुका है, पर डायरेक्टर के तौर पर या एक्सपीरियंस के तौर पर उनकी फिल्मोग्राफी में कुछ भी नहीं है। इन फिल्मों से पहले तो उन्होंने टीवी शोज़ के लिए काम किया था। अगर पुष्कर ओझा की बात करें तो उन्होंने पठान, वॉर, किक और करण की ही मूवी धड़क में उसके डायरेक्टर शशांक खैतान के साथ असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया था। अब करण की मूवी शेरशाह के डायरेक्टर विष्णुवर्धन पर विष्णुवर्धन साउथ फिल्म इंडस्ट्री के टैलेंटेड डायरेक्टर हैं, तो उस नाते उन पर आंख बंद करके यकीन दिखा सकते हैं। पर यहाँ थोड़ा अजीब मामला है। पर इस सब के पीछे शशांक खैतान, ये वही शशांक है जिन्होंने हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया, बद्रीनाथ की दुल्हनिया, धड़क, गोविंदा नाम तेरा जैसी फिल्में डायरेक्ट की। उसके बाद प्रोड्यूसर के तौर पर इन्होंने गुड न्यूज़ जैसी फिल्म लाई। धर्मा प्रोडक्शन के साथ जुड़कर वो योद्धा के प्रोड्यूसर भी हैं। अब शशांक और करण की अच्छी बॉन्डिंग है, साथ काम किया है और शशांक को करण ने ही मौका दिया है, पर अब प्रोड्यूसर बनकर करण के लिए नए नए टैलेंट और स्क्रिप्ट्स लाने का काम वही करते हैं। तो उसी के चलते योद्धा की ये जो स्क्रिप्ट सागर ने लिखी है वो करण तक उन्होंने ही पहुंचाई, इसलिए करण ने यकीन दिखाया। और पठान, उरी, वॉर जैसी फिल्में भी इन दोनों डायरेक्टर्स के साथ जुड़ी है, तो वो भी रीज़न होगा। खैर अब आप बताओ कितने एक्साइटेड उस मूवी को लेकर। हम फिर मिलेंगे, बाय बाय।